Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं अपने Pulsar 150 वीडियो बना रहा हूँ। इसमें एक प्रॉब्लम आ गया, आपको दिखा देता हूँ। ये बाइक में एक प्रॉब्लम आ गया। मैं अभी फ्रंट ब्रेक इसका लग नहीं रहा था, तो मैं ऐसा अभी ये देखो लग नहीं रहा, आपको दिखा देता हूँ एक मिनट। ये लग नहीं रहा था, इतने पे अप्लाई होना चाहिए ब्रेक, तो ये थोड़ा एयर आ गया है। इसके लिए मैंने ये बोल्ट ओपन किया, स्क्रू। तो इसके लिए मैंने स्क्रू ओपन किया तो ये ओपन हो नहीं रहा, आप देख सकते हैं डैमेज हो गया है। मैंने काफ़ी इसको टॉर्क लगाया तभी भी ये ओपन नहीं हो रहा है, ये शायद ये जाम हो गया है। ये इसके लिए आप सॉल्यूशन करने वाले हैं इसका, इसको मैं निकाल कर दिखाने वाला हूँ आपको। तो ये नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर से तो मैंने काफ़ी किया इसमें कर दिया है, इसको एकदम क्लियर दिखा देता हूँ आपको। डैमेज हो गया ये स्क्रू, और ये ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है। तो इसको आज मैं इम्पैक्ट गन से आपको ओपन करके दिखाने वाला हूँ। तो मैं ये वीडियो बनाने नहीं वाला था, तो आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बना रहा हूँ। ये मास्टर सिलेंडर हर एक बाइक का ऐसे ही होता है, और इसमें क्या ऑयल होता है, तो ऑयल से ये स्क्रू एकदम जाम हो जाता है, कितना भी टॉर्क लगा तो नहीं खुलता है ये। कभी अभी ज़्यादा टॉर्क लगा के टाइट मत कीजिएगा। मैंने ये अभी रिसेंटली ये सब बाइक का काम कराया था, तो ये मैकेनिक ने कुछ ज़्यादा ही टॉर्क लगा के टाइट कर दिया है। तो इसको मैं अभी थोड़ा हल्का ढीला ही रखने वाला हूँ। तो अभी मैंने इम्पैक्ट स्क्रू ड्राइवर मैंने अभी लेकर आया हूँ फ्रेंड से, तो उससे ओपन करेंगे ये, और आपको दिखाता हूँ। बाद में मैं ब्रेक बना लूँगा, और ब्रेक बनाने के बाद आपको डायरेक्ट रिस्पॉन्स दिखाने वाला हूँ। और स्पेशली ये वीडियो ये इसके लिए ही है कि स्लिप Slipped Screw कैसे ओपन करें। इसके पहले मेरे एक यहाँ पे स्क्रू स्लिप हो गया था, आपको दिखा देता हूँ। ये जस्ट इंडिकेटर के नीचे एक स्क्रू होता है, ये स्लिप्ड हो गया था पिछले बार। और ये स्क्रू अगर आपको नहीं मिल रहा होगा ब्लैक कलर में, तो आप ये भी स्क्रू यूज़ कर सकते हैं। ये जो फ्रंट वाइज़र का ही मैंने यहाँ पर स्क्रू इंस्टॉल किया हुआ है, आपको क्लियर करके दिखा देता हूँ। ये स्क्रू भी स्लिप हुआ था तब तो मैंने, तब मेरे पास इम्पैक्ट नहीं था, मेरे फ्रेंड ने परचेस नहीं किया था, तो मैंने इसमें क्या किया, हल्का कट लगा दिया है हेक्सो ब्लेड से। मैंने ऐसा कट लगा के इसमें फिर ये फ्लैटेड स्क्रू ड्राइवर से ओपन किया था। पर मैंने इसमें काफ़ी यूज़ किया, मैंने ट्रिक वगैरह कुछ भी काम नहीं आया। तो मैं आपको अभी ओपन करके दिखाता हूँ इम्पैक्ट ड्राइवर से कैसे ये ओपन होता है। तो गाइज़ ये है इम्पैक्ट स्क्रू ड्राइवर जो मैंने फ्रेंड से अभी लेके आया हूँ, उसने भी जस्ट अभी परचेज़ किया हुआ है। ये देखिए, ये वाला बीट अपने को बहुत काम आने वाला है उसमें। ये बीट का मैं यूज़ करने वाला हूँ, ये फोर हेड वाला है, वो फोर हेड है उसमें और दिखा देता हूँ, थोड़ा रिव्यू भी हो जाएगा इसमें। ये अभी अभी परचेज़ किया हुआ है मेरे फ्रेंड ने, उससे मैंने अभी थोड़ा सा उधार लेके आया हूँ। ये इसमें एक है फ्लैट वाला, और ये एक जंबो। तो ये है इम्पैक्ट स्क्रू ड्राइवर, ये फोर्स कंपनी का इम्पैक्ट स्क्रू ड्राइवर है, देख सकते हैं। अभी उसने यूज़ किया हुआ है, इसमें आपको दिख रहा होगा, देखिए थोड़ा हल्का फुल्का पेंट निकला हुआ है। मैंने उससे ये अभी के लिए लाया हुआ है मैंने, तो आपको दिखा देता हूँ। इसमें आप सॉकेट भी लगा सकते हैं, ये देखिए। और आप सॉकेट से अगर खोलना चाहते हैं तो वो भी खोल सकते हैं, पर आपको ब्लैक वाला सॉकेट यूज़ करना पड़ेगा। ब्लैक वाला जो ऐसे में ब्लैक वाला होता है, क्रोम वाला आपका यूज़ नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये इम्पैक्ट वाला है, तो क्रोम वाले में इम्पैक्ट ज़्यादा ये नहीं कर सकता है वो, इसलिए ब्लैक वाला इम्पैक्ट गन में भी यूज़ होता है, तो ये कर सकते हैं। इसका मैं वापस लगा देता हूँ। तो गाइज़ ये मैं इम्पैक्ट दिखा देता हूँ आपको, इसमें आर और एल पॉइंट दिया हुआ है। ये मुझको आता नहीं था ऑपरेट करना, तो मैंने अभी फ्रेंड से जस्ट पूछा हुआ है ये कि कैसा ऑपरेट करते। तो आपको यहाँ पे मार्क वार्क कुछ नहीं दिया हुआ है। आपको अगर लूज़ करना है तो आपको ये ये होल्ड करके रखना पड़ेगा और इसको लेफ़्ट साइड में आपको थोड़ा टॉर्क लगा के करना पड़ेगा, तो ये एल पे आ जाएगा, लूज़ हो जाएगा। ये लूज़ करना है तो अभी लूज़ ही करना है, तो अभी मैं एल पे रखने वाला हूँ। और एक बात बता देता को और एक बात बता देता हूँ आपको, ये राइट पे करोगे तो राइट पे आ जाएगा। ये टाइट करना है तो जैसे सेंट्रीफ्यूगल ऑयल फिल्टर होता है पल्सर में, क्लच साइड में सेंट्रीफ्यूगल ऑयल फिल्टर, उसका बोल्ट टाइट करने के लिए आपको आर पे रखना पड़ेगा और उसको इम्पैक्ट से ही टाइट करना पड़ता है। नॉर्मल टाइट करोगे तो आप वो निकल भी सकता है। तो ये लूज़, ये एल पे रखा हुआ है लूज़ पे, तो इसमें मैं ये लगा देता हूँ बीट। और इसमें नॉर्मल बीट यूज़ नहीं करना पड़ता, इसमें पी एस टू ये है। और एक दिखा देता हूँ पी एस थ्री वाला, जो थोड़ा सा ये थोड़े से ज़्यादा इसको ओपन करने के लिए रहता है। देखिए पी एस थ्री ऐसा कुछ है। मैं अभी आपको ये खोल के दिखा देता हूँ, ओपन करके दिखा देता हूँ। तो गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए वही स्क्रू है। और अभी मैं आपको इसको ओपन कैसे करना है वो दिखा देता हूँ। और इसमें मैं प्लास्टिक हैमर का यूज़ कर रहा हूँ, बाकी आप मेटल का भी यूज़ कर सकते। मेटल का यूज़ करोगे तो आप ये डैमेज हो जाएगा, इसका रियर में जो ये दिया हुआ है हैमरिंग के लिए। तो मैं प्लास्टिक हैमर यूज़ कर रहा हूँ, आप वुडन का भी यूज़ कर सकते हैं, वुडन का सबसे बेस्ट है। अभी मेरे पास फ़िलहाल वुडन का है नहीं, तो मैं प्लास्टिक हैमर यूज़ कर रहा हूँ। क्लोज़र लुक दिखा देता हुआ आपको, ये मैंने इसमें अटैच कर दिया है और अभी दूर से दिखा देता हुआ आपको। आपको ऐसा होल्ड करके इसको हैमरिंग करके हल्का सा जिस साइड में आपको ओपन करना है उस साइड में आपको घुमाना पड़ेगा। ये देखिए ओपन हो गया है। आपको फिर से पास से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये बहुत काम की चीज़ है। अगर आपके पास नहीं होता आप परचेस कर लो, कभी भी नट बोल्ट इससे ओपन हो जाता है। पर आप ज़्यादा टॉर्क लगा के इसको टाइट मत कीजिए। और ओपन भी करना है तो एक बार ट्राई कीजिए, नहीं हो रहा है तो आप डायरेक्ट इम्पैक्ट चलाइए उस पर। अगर ये इसका ये टीथ अगर डैमेज हो गया ना, ये वाला फोरहेड वाला, तो ये खुल नहीं पाएगा, फिर इम्पैक्ट से भी खुल नहीं पाएगा, तो आपको फिर ड्रिल करके ही करना पड़ेगा या फिर वेल्डर वेल्डिंग की शॉप पे करना पड़ेगा। ये भी दिखा देता हूँ, ये आपको यहाँ पे ये करना है, ये देखिए ये भी ओपन हो गया, ये देख सकते हैं ये भी ओपन हो गया। ये बहुत काम की चीज़ है, अगर आपके पास नहीं है तो आप परचेज़ करके रख लो, आपको फ्यूचर में काम ही आने वाला है, अगर आप मैकेनिक हो तो स्पेशली। और ये अच्छी क्वालिटी का यूज़ कीजिएगा, इसमें लोकल भी आता है, वो मत यूज़ कीजिएगा। अभी मैं भी, मुझको भी लग रहा है मुझको भी यही कंपनी का परचेस करना पड़ेगा। वैसे भी मैं, मैं थोड़े बहुत काम कर लेता हूँ, पर ये फ़र्स्ट टाइम ही मेरे पास आया है ऐसा ऐसा हुआ। इसके पहले इधर मैंने आपको बता दिया था ऐसा हुआ था, तो मैंने वो आरी से कर लिया था। बाकी देखिए मैं आपको फुल ओपन करके दिखा देता हूँ। तो गाइस मैंने पूरा ओपन कर दिया, आपको दिखा देता हूँ एक बार स्क्रू का कितना डैमेज हुआ है। ये देखिए इतना डैमेज हुआ था, मैंने ज़्यादा टॉर्क नहीं लगाया था, मैंने मैंने सोचा कि इसको ज़्यादा टॉर्क नहीं लगाना चाहिए, तो फिर मैं ये इम्पैक्ट से ओपन हो गया। अगर ये ज़्यादा ही कुछ डैमेज होगा तो आपको वेल्डिंग करके ओपन करवाना पड़ेगा। मैंने बस तीन चार बार ट्राई किया इसमें, ये हुआ नहीं, थोड़ा स्लिप हो गया, तो फिर मैंने डायरेक्ट इम्पैक्ट से ही ओपन कर लिया। और इसको, और इसे आपको ज़्यादा टॉर्क दे के टाइट नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से तो, क्योंकि इसके अंदर ऑयल होता है और देखिए ये स्क्रू में ये वाइटनेस आ जाता है, तो इससे वो जैम्ड हो जाता है पूरा। बाकी मैंने डब्ल्यू डी फोर्टी भी उसमें डाला हुआ था, तभी भी ओपन नहीं हुआ है। अभी मैं इसका देखो ब्रेक ऑपरेट हो नहीं रहा है, इसका ब्रेक पूरा प्रॉपर टाइट कर रहा था। और आपको न्यू स्क्रू भी दिखा देता हूँ। ये ऐसे छोटे मोटे आइटम आपको मिलते नहीं, तो मैंने एक्स्ट्रा के परचेस करके रख लिए थे। ये कुछ टेन रुपीज़ के दो मिले थे मुझे बजाज शोरूम से, सेम टू सेम यही है, आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मैंने परचेस करके लाया हुआ है बजाज शोरूम से, फाइव रुपीज़ का एक, टेन रुपीज़ के मुझे दो मिले हैं ये, ये भी दिखा देता हूँ। और इसमें कोई थ्रेड लॉकर करके आपको टाइट नहीं करना पड़ेगा, ऐसे ही डायरेक्ट टाइट कर दीजिएगा। और डायरेक्ट एकदम ज़्यादा टॉर्क लगा के मत कीजिए कि जितने भी टाइट हो गया है पूरा उतने भी ज़्यादा टॉर्क मत लगा, नहीं तो फिर ये फिर से जाम्ड हो जाएगा तो अगली बार खुलेगा नहीं, फिर आपस आपको वही इम्पैक्ट गन स्क्रू ड्राइवर से ही ओपन करना पड़ेगा। और Pulsar 150 में डोमिनर का हेडलाइट का भी वीडियो बहुत जल्द आने वाला है। बाकी दो तीन भाइयों ने कमेंट किया था डोमिनर का वीडियो नहीं आया, तो मुझको ऐसा टाइम मिल नहीं पा रहा है वीडियो बनाने का, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। जैसे टाइम मिलता है मैं प्रॉपर उसका फुल वायरिंग डिटेल के साथ आपको एक वीडियो आपको बनाकर दिखा दूंगा। बाकी हेडलाइट पूरा रेडी है, बस इसमें इंस्टॉल करना बाकी है। अभी मुझको ब्रेक लग नहीं रहा था इसलिए मैंने इसके लिए ओपन किया, तो सोचा एक वीडियो बना दूँ, इसलिए मैंने वीडियो बनाया हुआ। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिया, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ऐसी modification and tip and trick videos के लिए। Thank you.
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।